Hello everyone, आज हम पढ़ेंगे Advanced Engineering Mathematics Chapter 1 Exercise 1.1 और हम 5 to 8 questions solve करेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो Question No.5 सबसे पहले हम Variables Separate कहले लेते हैं यह हम लिख सकते हैं dy over dx is equal to 4 e की पावर माइनस x cos x अब यह dx उस साइड चला जाएगा, इदर रहा जाएगा dy is equal to 4 e की पावर माइनस x cos x dx अब आम इससे partially integrate कर लेते हैं integrate partially अब इस साइड हमने integration लिया है dy is equal to integrate 4 e की पावर माइनस x cos dx यह हमारे पास u है और यह है dv पाच्च्टी integrate का क्या फर्मूला होता है वह हम लिख लेते हैं integrate udv is equal to uv minus integration v du अब हम u के equal ले लेंगे 4 e की पावर माइनस x को अब हम इससे differentiate करेंगे तो यहां पर आजाएगा d u is equal to minus 4 e की पावर माइनस x इस तरह हम d v differentiate करेंगे तो यह बन जाएगा v is equal to sin x का इंटेग्रल होता है sin अब हम इसे फर्मूले में put करते है put in formula फर्मूला यह वाला लिखा हुआ है अब हम इसे फर्मूले में put कर लेते हैं पहले हम फर्मूले लिख लेते हैं udv is equal to uv minus integrate v du आ गया अब यहां पर हम ले लेंगे y is equal to u हमारे पास क्या है 4e की पावर minus x और v हमारे पास क्या है sin x minus v du अब हमारे पास v क्या है v हमारे पास है sin x हमने लिख लें sin x और du हमारे पास क्या आया था minus 4e की पावर minus x अब अगेन हमारे पास यह बन गया है dv और ये बन गया है u अब हम दोबारा u is equal to 4 e की power minus x लेते हैं और ये जो minus minus था ये आप उसमें plus हो जाएगा इसलिए हम यहाँ पे minus 4 नहीं ले रहे हैं 4 e की power minus x और d u जब हम इसको differentiate करेंगे तो ये बन जाएगा d u is equal to minus 4 e की power minus x dx अब हम dv लेंगे dv is equal to sin x तो जब इसका हम differentiate करेंगे तो v is equal to आजाएगा minus cos x अब हम इसे again formula में put करेंगे put in formula formula क्या था है मारे पास ये था y is equal to ये इस तरह आजाएगा e की power minus x sin x ये plus हो जाएगा minus into minus plus हो जाएगा यहां पे आजाएगा plus अब हमारे पास u और v के है u है हमारे पास 4 e की power minus x और v है हमारे पास minus cos x minus यह यहां पे हमारे पास ये v है और ये है du तो अब हम यहां पे v हमारे पास क्या है minus cos x और du हमारे पास क्या है du आया है minus 4 e की power minus x dx अब ये देखें ये minus minus plus हो जाएगा अब हम दोबारा लिख लेते हैं y is equal to e की power minus x sin x plus 4 e की power minus x into minus cos x minus ये minus minus plus हो जाएगा तो अंदर आजाएगा cos x 4 e की power minus x dx तो ये same वही बन गया है यो यहां पे था ये जो था ये वही बन गया है दोबारा से तो इसे हम क्या कह देते हैं ये y है इसे हम y कह देते हैं तो यहां पे आजाएगा y is equal to e की power minus x sin x ये minus इतर बाहर आजाएगा minus 4 e की power minus x cos x और यहां पे यहां पे यहां पे जो y था यहां पे पे यहां पे जाएगा हमने नहीं साथ दिखा दोबार हम add कर लेते हैं यह 4 भी साथ था अब हम 2 y is equal to यहां में से हम 4 e की पावर माइनस x कामल ले लेते हैं तो यहां पे आजाएगा sin x माइनस cos x प्लस c अब हम इस 2 को इस साइड डिवाइड कर देंगे y is equal to यहां पे आजाएगा 2 e की पावर माइनस x sin x माइनस cos x प्लस c बाइ 2 अब हम c बाइ 2 को हम क्या कह देते हैं c बाइ 2 is equal to c2 के नाम equal ले लेते हैं तो यहां पे क्या आजाएगा y is equal to 2 e की पावर माइनस x sin x माइनस cos x plus c2 तो यह हमारा आंसर हो गया अब हम question number 6 को solve करेंगे y double bar is equal to minus y है यह second order differential equation है y double bar plus y is equal to 0 second order differential equation को solve करने का फर्मूला होता है second order differential equation है इसका फर्मूला होता है a y double bar plus b y bar plus c y is equal to 0 हम a is equal to 1 ले a हमारा 1 है यह वाला a हमारा 1 है इसी तरह b y bar हमारे पास यहां पर बार कोई नहीं है तो b हमारा 0 है और c हो y है c y होता है और y हमारे पास है तो c is equal to 1 यह value आ गई अब हम यहां पर use करेंगे एक और equation characteristic equation वो क्या होती है यह होती है a t square plus b t plus c is equal to 0 अब हम इसे use करेंगे a हमारे पास क्या है 1 t square plus b क्या है हमारे पास 0 t plus c क्या है हमारे पास 1 is equal to 0 t square plus 1 is equal to 0 t square 1 इस साइड चला गया यहां पर हो गया minus 1 अब हम इस पे under root लेंगे square खतम करने के लिए तो हमारे पास आग जाएगा t t is equal to plus minus iota अब यह complex conjugate है तो अब इसका formula complex conjugate का formula होता है इसका formula हमारे पास होता है y is equal to c1 e की पावर a x cause b x plus c2 e की पावर a x sine b x अब हम इसमें value पुट कर रहते हैं y is equal to c1 e की पावर a x यहां पर हमारा a t is equal to i का 0 plus minus iota तो यहां पर हमारे पास a x तो एक ही जगा हमारे पास क्या है यहां पर है 0 cause cause b x plus c2 e की पावर a x यहां पर हम 0 put करेंगे sine b x c1 यह तो हो जाएगा 1 तो यह आ गया आ जाएगा cause अब b x भी क्या है iota के साथ क्या है 1 तो यहां पर भी 1 तो यह सिंपल आ जाएगा cause x plus c2 यह भी 1 हो जाएगा आ जाएगा sine x तो यह हमारा answer आ गया अब हम question number 7 solve करती है 7 y bar is equal to cause h 5.13 x अब हम इसे ले ले लेते हैं dy is equal to cause h 5.13 dx यह हमने separate भी कर लिए इसी step में अब integrate बोच साइड integrate bs यहां पर integration लेंगे dy is equal to cause h 5.13 dx अब यहां पर आ जाएगा y और यह जो है यह आ जाए यह जो इसकी बेस में है यह constant है क्योंकि यह दो बाहर आ जाएगा 1 over 5.13 यहां पर जो cause का integral होता है वो होता है sin तो यहां पर आ जाएगा sin h 5.13 1.13 x plus c तो यह हमारा answer आ गया है अब हम question no.8 solve करते हैं इसे हम 3 बार integrate करेंगे integrate integrate both side अब हम इसे integrate कर देते हैं, इस side हम जब integrate करेंगे, तो यह आ जाएगा, y double bar is equal to, और इस side हम अब integrate करते हैं, 0.2x, तो यह जब integration करेंगे, तो यह आ जाएगा, minus 1 over 0.2, e की power, minus 0.2x, अब हम again इसे integrate करेंगे, हम consider इसमें last में add कर लेंगे, अब यहाँ पर integrate दोबारा करेंगे, तो यहाँ पर y आ जाएगा, y bar is equal to, यह जो होता है, 1 over 0.2, यह होता है, 5 के equal, तो यहाँ पर आ जाएगा, minus 5, e की power, minus 0.2x, से हमें integrate कर लेते हैं, dx भी साथ आएगा, यहाँ पर नीचे, तो यह आ जाएगा, y bar is equal to, 5 over 0.2, यह माइनस और यह भी माइनस था, तो इसलिए यह ब्लैस हो जाएगा, उपर नीचे, और आ जाएगा, 7, e की power, minus 0.2x, अब यह हो जाएगा, y bar is equal to, यह हो जाएगा, 25, e की power, minus 0.2x, अब हम इसे again integrate करते हैं, तो यह आ जाएगा, simple y, is equal to, 25, e की power, minus 0.2x, dx, अब यह आ जाएगा, y is equal to, 25 constant है, तो बाहर आ जाएगा, तो नीचे आ जाएगा, 0.2, minus में, और यहाँ पे आ जाएगा, e की power, minus 0.2x, प्लस c, तो यह हो जाएगा, y, is equal to, minus 125, e की power, minus 0.2x, प्लस c, तो यह हमार आ जाएगा, I hope आपको आज की वीडियो पसंद आएगे, वीडियो को लाइक करें, जैने को subscribe करें, तेंक्स वरबाचिका,